Hello students, this is Ammad Zaidi. Students, इससे पहले हमने अपने एंटीवायरसेस पढ़े और हमने ये देखा कि किस तरह से एंटीवायरस वर्क करता है और कौन से कौन से वायरसेस होते हैं जिनकी बेसिस पर एंटीवायरस आपको हेल्प आउट कर सकता है और कौन सी सिचुएशंस क्रिएट हो सकती हैं। स्टूडेंट्स, हमारा न्यू टॉपिक है Safeguard Against Malware. इससे पता चल रहा है कि मीनिंग से पता चल रहा है कि किस तरह से अगर हमारे पास वायरस आए उससे किस तरह से हम अपनी प्रोटेक्शंस कर सकते हैं अपने पीसी और अपने कंप्यूटर, अपनी डिवाइसेस की। फर्स्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट्स, याद रहे कि आपके पीसी में जो भी वायरस आता है ना, वो आपकी मिस्टेक्स की वजह से आता है। 90% जो केसेस होते हैं ना, उसमें यूजर की मिस्टेक्स होती हैं। आप जंक फाइल्स को इंस्टॉल करते हैं, आप डिफरेंट गलत वेबसाइट्स पे एक्सेस करते हैं, जिन वजहों से आपका ये वायरस आता है। और वजूहात क्या हो रही होती हैं ये भी देखते रहें कि मसले कहाँ कहाँ आ रहे होते हैं। आपका पीसी खुद खुद ब खुद रिस्टार्ट हो रहा है या वो फाइल्स डिसअपियर हो रही हैं जो इंस्टॉल की गई थी उसके अंदर, या कोई डॉक्यूमेंट्स शो नहीं हो रहे हैं, या खुद ब खुद ब्राउजर्स ओपन हो रहे हैं। तो ये वजह है जिन जिनसे पता चलता है कि आपके वायरस आ गया है या स्पीड आपके पीसी की लो हो गई है, डाउन हो गई है। तो उन सिचुएशंस में कुछ मेजर स्टेप्स लेने होते हैं यूजर को, वरना तो मशीन डाउन हो जाएगी या उस वो खराब हो जाएगी, करप्ट हो जाएगी, आपको विंडोज वापस से इंस्टॉल करनी पड़ेगी। इवन दो के ऐसे कुछ वायरसेस होते हैं जो मैंने आपको पहले भी डिस्कस करा कि जो हार्डवेयर के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं, आपके हार्डवेयर लॉस हो सकते हैं, रैम उसमें लॉस हो सकती है, आपका सारा का सारा हार्डवेयर जो हार्ड ड्राइव्स हैं उसका सारा डेटा लॉस हो सकता है। ये बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है। तो आपको वायरसेस से कैसे बचना है? सबसे पहले आप एंटीवायरस इंस्टॉल कर लें, जैसे हमने पढ़ा था लास्ट टॉपिक पे कि एंटीवायरस इंस्टॉल करें और उसको अपडेट करके रखें, क्योंकि एंटीवायरस क्या करता है कि आपकी सारी फाइल्स को अप टू डेट रखता है, आपको बताता रहता है हर मिनट बाद कि अगर ये आपने इंस्टॉल किया है, क्या ये फाइल इसमें कोई वायरस है या नहीं। अगर वायरस है तो उसको खुद क्वारंटीन कर देता है या उसको रिमूव कर देता है। नेक्स्ट ये है कि आप स्केड्यूल्स बना के रखें स्कैन करने के अपने एंटीवायरस के साथ। एंटीवायरस को जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में अपने क्लियर करा था कि ये एवेस्ट है, ये एंटीवायरस करता क्या है? इसमें ये एक इशू बस ये है कि इसको स्कैन करना पड़ता है, ये खुद स्कैन नहीं होता। तो आप इसको स्कैन करें और एक स्केड्यूल बना कर रखें, एंटीवायरस को चेक करते रहें कि वो अप टू डेट चल रहा है या नहीं, और कौन से कौन से वायरस उसमें आ गए, कौन से उसने रिमूव कर दिए, कौन से उसने इग्नोर कर दिए। तो ये चीज अपना स्केड्यूल क्रिएट करके रखें अपने एंटीवायरस के साथ। अपने ऑपरेटिंग सिस्टम को अपडेट करके रखें, सही है। यहां पे लिख देता हूं मैं update your OS, operating system. Students, update रखना बहुत जरूरी होता है ऑपरेटिंग सिस्टम्स को। कुछ मेजर अपडेट्स आती हैं हर ट्वाइस वीक या वीक में आपके पास विंडोज के पास नोटिफिकेशंस आती हैं कि आप अपनी विंडोज अपडेट करें। उससे होता क्या है कि जो हैकर्स, जो क्रैकर्स बैठे हुए हैं ऑल अराउंड द वर्ल्ड, उनके लिए डिफिकल्ट होता है कि वो आपकी डिवाइस को एक्सेस कर सकें, क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट आपकी ऑपरेटिंग सिस्टम को अप टू डेट रखता है मार्केट की वजह से कि अभी आप उन्होंने अपडेट करा, अभी से ही कोई ना कोई वायरस आ जाएगा, तो उससे बचने के लिए वो हर वीक में जो है अपडेट्स लेकर आते हैं। तो ये आप पे बहुत ज़रूरी है कि आप अपने ऑपरेटिंग सिस्टम को अपडेट रखें, अप टू डेट रखें, ताकि कोई इश्यूज आपको आगे जाके क्रिएट ना हो। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, कोई भी स्टूडेंट्स ईमेल्स या अटैचमेंट्स ओपन ना करें जो अननोन यूजर की तरफ से आई हो। आपको नहीं पता कि उस ईमेल के अंदर कौन सा वायरस या थ्रेट है जिससे डिवाइस अफेक्ट कर सकती है, तो हमने ऐसी ईमेल्स को कभी यूज नहीं करना, वरना तो थ्रेट्स आ जाते हैं। तो इसमें इसको यहां लिख लेते हैं, never open emails attachments from unknown user. Student, ये था हमारा फोर्थ पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट क्या है स्टूडेंट्स, कभी भी ऐसे इंटरनेट लिंक्स को कभी क्लिक ना करें जो अनयूजुअल, जिस पे लेबल्स अनयूजुअल लगे हुए हों या कैप्शन और इमेजेस अजीब अजीब हों। तो इससे होता क्या है, आप ऐसी लिंक्स को आपने देखा भी होगा, अगर आप कोई गेम खेलने जाते हैं ऑनलाइन तो पांच छह टैब्स खुद ब खुद खुलते जाते हैं, तो ये एक वायरस है। आपने एक एडवर्टाइजमेंट या एक लिंक को इंटरनेट की क्लिक कराना, उससे आपके पीसी में वायरस आ सकते हैं और वो एक तरह का वायरस होता है। उससे बचें, बचें ऐसे ही कि आप उस लिंक के ऊपर एक्सेस ही ना करें। अगर आपको ऐसा कोई अनयूजुअल लिंक्स नजर आ रहा है, एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल ये है कि www.google.com, ये क्या अनयूजुअल है स्टूडेंट्स? नहीं है। तो हमने इस तरह की वेबसाइट्स देखें आप, ये आपको खुद पता चल जाएगा। अनयूजुअल क्या होती हैं, अजीब अजीब से सिंटैक्स आए होते हैं, H X Y E Z W, इस तरह की कोई बहुत बड़ी लिंक होती है। तो यूजर्स को प्रेफर किया जाता है, एडवाइस की जाती है कि आप ऐसी अनयूजुअल लिंक्स को क्लिक ना करें जिससे आपके डिवाइस पर इफेक्ट्स हो। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, scan your USB mobiles before opening. अपने मोबाइल्स को, यूएसबी को स्कैन कर, करते रहें, क्योंकि इश्यूज क्या आते हैं आपको नहीं पता कि डिवाइस में, मोबाइल डिवाइस में, मोबाइल फोन में कितने वायरसेस मौजूद हैं, तो उसको स्कैन करना जरूरी है और कंपलसरी है आपके लिए, वरना तो होगा क्या, डेटा केबल के थ्रू, थ्रू या, अ, ब्लूटूथ के थ्रू डिवाइस को हमने अटैच किया अपने कम-, डिवाइस से, कंप्यूटर से, तो जो आपके मोबाइल में वायरसेस थे वो ट्रांसफर हो गए पीसी में, तो जो अच्छा खासा पीसी था वो बिल्कुल वर्क करना बंद कर देगा। क्या इसके इश्यूज थे? डिवाइस स्लो डाउन हो जाती है, डेटा लॉस हो जाता है। ये बहुत बड़े-बड़े इफेक्ट्स हैं जो आपको फेस करने पड़ सकते हैं। तो इस पॉइंट को हम लिख सकते हैं, scan USB and mobile phones before opening. तो हमारे स्टूडेंट्स ये कोई तीन पॉइंट्स हो गए, और इससे पहले हमने दो तीन पढ़े, छह हो गए। नेक्स्ट क्या है, अपने फायरवॉल को ऑन रखें, स्कैम ब्लॉकिंग और फिल्टर टूल्स को यूज करें किसी भी तरह से। अगर आप, अ, ने सिक्योरिटी, विंडोज सिक्योरिटीज के ऑप्शन में जाएं तो वहां पे फायरवॉल आई हुई होती है। फायरवॉल इसलिए आई हुई होती है कि वायरसेस एंड थ्रेट्स से सिस्टम को बचाया जा सके। तो हमेशा scam blocking and filter tools को यूज करें ताकि आप वायरसेस, ऐसे वायरसेस, ऐसे लिंक से सेफ रहें एंड आपकी डिवाइस वर्क करे बिल्कुल परफेक्टली। नेक्स्ट लास्ट है, कभी भी, कभी भी ऐसा ओपन वाईफाई यूज ना करें जिसका पासवर्ड ना हो। आपको बहुत दफा स्टूडेंट्स यूज शो होता होगा कि कुछ विदाउट लॉक आपको वाईफाई में शो हो रहे होते हैं पा-, आ, पा-, आ, वाईफाई, तो और उनका पासवर्ड भी नहीं होता, ओपन होते हैं बिल्कुल, तो उनको यूज ना करें। मेजॉरिटी केसेस ऐसे आते हैं कि उनके अंदर वायरसेस होते हैं, जान पूछ के, आ, जो कल्प्रिट्स होते हैं या परपिट्रेटर्स होते हैं उन्होंने पहले से ही रखा हुआ होता है उसके अंदर वायरस, ताकि आपकी डिवाइस में वायरस घुस सके या वो आपके पर्सनल डेटा को लिंक कर सके अपने साथ।
तो स्टूडेंट्स, ये सेफगार्ड्स हैं कुछ जिनकी बेसिस पे आप अपने कंप्यूटर को या सिस्टम को प्रोटेक्ट कर सकते हैं और सेफगार्ड रख सकते हैं। एंड आई होप आप स्टूडेंट्स को बहुत अच्छी तरीके से क्लियर होगा। अपना स्टूडेंट्स ख्याल रखेगा। अल्लाह हाफिज़।